काफी ऐसे लोग हैं जब उनके पास चार्ट आता है, यानी कि जब वो Technical Analysis करते हैं, तो जब वो चार्ट trading करते हैं तो चार्ट पे उनको दिखती है कैंडल्स, तो उन्हें समझने में काफी मुश्किल होती है कि भैया candlestick होती क्या है, किस तरीके से काम करती है। जब मैं मार्केट में बिगनर्स था और जब मैंने Technical Analysis सीखा तो मुझे भी काफी मुश्किल हुई कि ग्रीन कैंडल क्या होती है, ये रेड कैंडल क्या होती है, किस तरीके से काम करती है, इसको एनालाइज करके हम अपने कैसे प्रॉफिटेबल ट्रेड बना सकते हैं, वो सारी चीजें मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूं। अगर हम किसी से पूछे कि भाई बेरिश कैंडल क्या होती है, तो काफी लोग बोलते हैं कि बेरिश कैंडल रेड कैंडल होती है। हालांकि दोस्तों हम इसका कलर रेड की जगह हम पिंक भी कर सकते हैं या फिर ब्लैक भी कर सकते हैं। और अगर हम बुलिश कैंडल की बात करें तो काफी लोग बोलते हैं बुलिश कैंडल वो होती है जो ग्रीन कैंडल होती है, बट कहना चाहूंगा इसका कलर भी हम चेंज कर सकते हैं। हमें candlestick को समझना पड़ेगा, इसके पीछे की डेफिनेशन को समझना पड़ेगा, फॉर्मेशन को समझना पड़ेगा, ये बेरिश कैंडल बेरिश होती क्यों है उसको समझना पड़ेगा।